जब विपक्षी इंडिया गठबंधन में सीटों के बंटवारे को लेकर कोई गतिरोध चल रहा होता है तो गोदी मीडिया पूरे गाजे बाजे के साथ जोर शोर से उसका प्रचार करता है। मगर जब सत्ता पक्ष भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी दलों में कोई गतिरोध होता है तो गोदी मीडिया उसे पूरी तरह से छुपा देता है।
न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल के लब आज़ाद हैं तेरे।
ताजा मिसाल महाराष्ट्र की है। महाराष्ट्र से क्या बड़ी खबर आ रही है दोस्तों? महाराष्ट्र से बड़ी खबर यह आ रही है कि उद्धव सेना कांग्रेस और शरद पवार की एनसीपी में तालमेल बन गया है, जिसके अंतर्गत उद्धव सेना जो है वो 21 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, कांग्रेस 17 और शरद पवार की जो एनसीपी है वो 10 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। मगर अडानी का न्यूज चैनल क्या खबर चला रहा है? अडानी का न्यूज चैनल एक खबर चला रहा है कि आखिर कांग्रेस लुटी पुटी शिवसेना, खुटी पुटी एनसीपी के सामने क्यों झुकी, जबकि इस वक्त भारतीय जनता पार्टी गठबंधन में जबरदस्त संकट चल रहा है। दोस्तों मैं आपको बतला दूं, अब तक भाजपा ने करीब 24, एकनाथ शिंदे ने करीब 8 और अजीत पवार की एनसीपी ने 3 सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया है। मगर अब भी एक दर्जन सीटों पर मामला जो है फंसा हुआ है और इस वक्त दिक्कत बहुत ज्यादा है दोस्तों। मगर गोदी मीडिया उसकी चर्चा नहीं कर रहा है। गोदी मीडिया यह भी नहीं दिखा रहा है कि प्रधानमंत्री एक तरफ यह कहते हैं कि असली शिवसेना एकनाथ शिंदे हैं, मगर दूसरी तरफ उसी एकनाथ शिंदे की वो बार-बार तौहीन करते हैं, उस पर दादागिरी करते हैं, उस पर दबंगई करते हैं। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं दोस्तों। गोदी मीडिया आपको यह भी नहीं बता रहा है कि प्रधानमंत्री बार-बार उद्धव ठाकरे का अपमान कर रहे हैं, उन्हें टारगेट कर रहे हैं, मगर इस वक्त महाराष्ट्र की जमीन पर उद्धव ठाकरे के पक्ष में एक सहानुभूति की लहर उठ रही है, क्योंकि सही मायने में बाला साहब ठाकरे की अगर हम विरासत की बात करें तो उसे उद्धव ठाकरे ही आगे ले जाएंगे, आम जनता ऐसा महसूस कर रही है। यही वजह है कि कांग्रेस भी उद्धव सेना के सामने झुकी है और ज्यादा सीटों पर उद्धव ठाकरे जो हैं वो चुनाव लड़ रहे हैं। मगर गोदी मीडिया आपको यही नहीं बताएगा। आज मैं कुछ तथ्य आपके सामने रखना चाहता हूं दोस्तों। पत्रकार सोहित मिश्रा ने अपने कार्यक्रम में एक बहुत दिलचस्प चीज बताई है। वो बताते हैं हिंगोली के बारे में। हिंगोली के बारे में एकनाथ शिंदे जो होते हैं वो नाम ऐलान करते हैं हेमंत पाटिल का, मगर भारतीय जनता पार्टी इस पर आपत्ति जतला देती है। नतीजा क्या होता है, हेमंत पाटिल की जगह बाबूराव कदम को एकनाथ शिंदे को सीट देनी पड़ती है।
यह मामला हिंगोली का है। इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ साफ हुआ कि पूरी तरह से नतमस्तक है एकनाथ शिंदे भारतीय जनता पार्टी की जिद के सामने। जिद, दंभ, अहंकार, यह साफ तौर पर दिखाई देता है। मगर कोई भी गोदी मीडिया आपको यह नहीं बताएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमवार को महाराष्ट्र में थे, साथ में मुख्यमंत्री आदित्यनाथ भी थे। प्रधानमंत्री बार-बार कह रहे थे कि असली शिवसेना एकनाथ शिंदे हैं। तो बड़ा प्रश्न, इतनी कम सीटों पर एकनाथ शिंदे चुनाव क्यों लड़ रहे हैं? क्या वजह है कि हिंगोली में इस तरह की दबंगई की जाती है? क्या वजह है कि बारामती में चुनाव लड़वाने के लिए आपको अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार को मैदान में उतारना पड़ता है सुप्रिया सुले के खिलाफ? साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि गठबंधन में ऑल इज नॉट वेल, मगर गोदी मीडिया आपको यह नहीं बता रहा है। आपने एक और बात पर गौर किया होगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार की बात नहीं कर रहे हैं। वो ये भी नहीं कह रहे हैं कि मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी हूं, क्योंकि आपको याद करना पड़ेगा यही वो महाराष्ट्र की जमीन थी जिस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एनसीपी को नेचुरली करप्ट पार्टी बताया था। मगर आज जिस अजीत पवार को देवेंद्र फडणवीस में जेल भेजने की बात की थी, वो अजीत पवार आपके डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, छगन भुजबल आपके साथ हैं, आपके साथ कांग्रेस के अशोक चौहान है जिस पर आपने गंभीर आरोप लगाए थे भ्रष्टाचार के, वो भाजपा में हैं। नारायण राणे जिन पर गंभीर आरोप भ्रष्टाचार के थे, वो आपके साथ हैं, मगर प्रधानमंत्री महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार की बात नहीं कर रहे हैं। आज जनता उनसे सवाल पूछ रही है उनके पुराने बयानों को लेकर। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, जो अशोक चव्हाण आज राज्यसभा भेज दिए गए हैं, उन अशोक चव्हाण के बारे में प्रधानमंत्री ने आज से पांच साल पहले पिछले चुनावों में क्या कहा था, ये सुनते हैं।
यहां महाराष्ट्र में इन लोगों ने किस तरह एक आदर्श सोसाइटी बनाने की कोशिश की थी, शहीदों के परिवार को धोखा दिया था, इससे तो नांदेड़ और पूरा भारत भली भांति परिचित है। इस तरह के घोटालों पर नजर रखने के लिए ही हमारी सरकार ने रेरा कानून बनाया है।
आज जनता प्रधानमंत्री के इसी बयान की याद उन्हें दिला रही है। यही वजह है प्रधानमंत्री अब खुद को भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी नहीं बता रहे हैं महाराष्ट्र में। गुप्त चुनावी चंदे के जरिए जो सारा खेल हुआ, जिसकी पृष्ठभूमि महाराष्ट्र भी थी, उसको लेकर सवाल किए जा रहे हैं, उसको लेकर सवाल किए जा रहे हैं, मगर प्रधानमंत्री के पास इसका जवाब नहीं है, किसी भाजपा के नेता के पास इसका जवाब नहीं है। याद कीजिए प्रधानमंत्री ने किस तरह से एनसीपी के तमाम घोटालों को गिनाया था।
आज वही सो कॉल्ड घोटालेबाज उनकी गोद में आकर बैठे हुए हैं। सुनिए प्रधानमंत्री ने एनसीपी के बारे में क्या कहा था।
अगर मैं एनसीपी की बात करूं तो एनसीपी पर भी करीब करीब सत्तर हजार करोड़ रुपए के घोटालों का आरोप है। महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक घोटाला, महाराष्ट्र सिंचाई घोटाला, अवैध खनन घोटाला, इनकी लिस्ट भी बहुत लंबी है। इन पार्टियों के घोटालों का मीटर कभी डाउन ही नहीं होता।
आज एनसीपी के वो तमाम नेता, कांग्रेस के वो तमाम नेता जिन पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं, वो सब भाजपा में शामिल हो गए हैं या भाजपा गठबंधन में है। बड़ा सवाल यही किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री अपने इन पुराने बयानों को कैसे भूल सकते हैं। आज उद्धव ठाकरे करारा प्रहार बोल रहे हैं प्रधानमंत्री पर। वो कह रहे हैं ये उगाही पार्टी है, ये वसूली पार्टी है और मुद्दा यहाँ गुप्त चुनावी चंदे का है। आज भारतीय जनता पार्टी को समझ नहीं आ रहा कि हम कहाँ देखें। सीटों के बंटवारे को लेकर गतिरोध बाकायदा बना हुआ है। इसकी चर्चा कोई गोदी मीडिया नहीं कर रहा, मगर अब भी हमला किया जा रहा है उद्धव सेना, कांग्रेस और शरद पवार की एनसीपी पर। मैं एक बात स्पष्ट कर दूँ दोस्तों, इसी मंच पर मैंने कई बार कांग्रेस की आलोचना की है, खासतौर से गठबंधन को लेकर उनके जो तेवर रहे हैं बिहार, उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में, महाराष्ट्र के राज्य में भी, महाराष्ट्र में भी जब गतिरोध चल रहा था मैंने उसकी बात की थी। मगर अफसोस की बात यह दोस्तों, गोदी मीडिया आपके सामने पूरी तस्वीर नहीं पहुंचाता जिस तरह से मैं अपने इस मंच पर आप तक ये तस्वीर पहुंचाता हूँ। आखिर क्यों? गोदी मीडिया आपको यह भी नहीं बता रहा कि किस तरह से उद्धव ठाकरे के पक्ष में एक लहर, एक सहानुभूति की लहर महाराष्ट्र में दिखाई दे रही है। सवाल यही किया जा रहा है कि क्या सहानुभूति की यह लहर वोटों में तब्दील होगी? क्योंकि पिछली बार मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, महाराष्ट्र में पूरा सुपड़ा साफ हो गया था, महाराष्ट्र में खत्म हो गया था विपक्ष पूरी कोशिशों के बावजूद। और इस बार भी हम ये ना भूलें, एनसीपी को बीजेपी नेस्तनाबूद कर चुकी है, शिवसेना को नेस्तनाबूद कर चुकी है। इन दोनों पार्टियों के पास उनका चुनावी सिंबल तक नहीं रहा। मगर बावजूद इसके अगर प्रधानमंत्री इतने नर्वस दिखाई दे रहे हैं, भाजपा इतनी असहज दिखाई दे रही है, इसका मतलब यह हुआ कि लूट खसूट करने के बाद, नोचने के बाद भी शरद पवार की एनसीपी और उद्धव ठाकरे की शिवसेना भाजपा के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती बनी हुई है। तो एक तरफ प्रधानमंत्री बार बार कह रहे हैं कि असली शिवसेना हमारे साथ है, वो उद्धव ठाकरे को नकली शिवसेना बता रहे हैं, मगर दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे के पक्ष में एक सहानुभूति दिखाई दे रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सीधे निशाने पर यह शख्स है, यानी उद्धव ठाकरे। लगातार उन पर निशाना साधा जा रहा है। और आपको समझना पड़ेगा कि जनता के सामने क्या मुद्दे हैं। जनता के सामने बाला साहब ठाकरे की विरासत है और वो देख रहे हैं कि किस तरह से निजी कारणों से अपनी राजनीतिक जान बचाने के लिए एकनाथ शिंदे ने शिवसेना को तोड़ दिया था। बाकायदा आपको याद होगा, इंडियन एक्सप्रेस में दीप्तिमान तिवारी की रिपोर्ट आई थी जिसमें कहा गया था कि विपक्ष के ऐसे 25 नेता हैं जो भाजपा में शामिल हो गए या भाजपा मोर्चे में चले गए, उनमें से 23 के केसेस खत्म कर दिए गए। और इनमें से महाराष्ट्र से बहुत बड़ी तादाद में नेता हैं, एकनाथ शिंदे के बड़ी तादाद में नेता हैं जो अब यह कह रहे हैं कि जब से हम भाजपा मोर्चे में गए हैं रात को हम चैन की नींद सो पा रहे हैं। उद्धव ठाकरे यही मुद्दा उठा रहे हैं। बार बार आदित्य ठाकरे कह रहे हैं कि एकनाथ शिंदे हमारे घर में आए थे, हमारे आंखों के सामने वो रोए थे कि अगर हम भाजपा के पास नहीं गए तो मुझे वो लोग जेल में डाल देंगे। उद्धव ठाकरे ने, याद कीजिएगा, जब महाराष्ट्र के कई प्रोजेक्ट्स, कई परियोजनाएं गुजरात गई थी तो उसे उन्होंने महाराष्ट्र की अस्मिता के साथ जोड़कर उठाया था। जनता के सामने यह भी है, क्योंकि अब मराठी अस्मिता भी सामने उभर कर आ रही है और इसका जवाब भाजपा के पास नहीं है। इस वक्त भाजपा का जो मोर्चा है वो अवसरवादियों का एक मोर्चा बनकर रह गया है, जहां जिन लोगों पर आप भ्रष्टाचार के आरोप लगाते थे आज वही आपकी गोद में बैठे हुए हैं। इसका जवाब ना अमित शाह के पास है, ना इसका जवाब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास है। और हकीकत यह है दोस्तों, ये फैक्ट्स हैं, प्रधानमंत्री को जवाब देना पड़ेगा। एक तरफ आप उद्धव ठाकरे पर हमला बोल रहे हैं, मगर इस सवाल का जवाब तो दीजिए कि अजीत पवार आपके मोर्चे में क्या कर रहे हैं। अशोक चव्हाण, जिन पर आपने हमारे शहीदों का अपमान करने का और भ्रष्टाचार करने का आरोप लगाया था, वो राज्यसभा में क्यों गए? वो भी भाजपा की तरफ से। तो ये तमाम फैक्ट्स हैं। अब चुनौती विपक्ष के सामने है। कांग्रेस की सबसे बड़ी चुनौती है, जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों, उनके बैंक खाते फ्रीज कर दिए गए हैं, चुनाव लड़ने के लिए उनके पास एक पैसा नहीं है। यह चुनौती उनके सामने है। दूसरी तरफ पूरी जो मशीनरी है वो भाजपा के हाथ में है। चुनाव आयोग पूरी तरह से भाजपा के सामने नतमस्तक है। साम दाम दंड भेद से एजेंसीज के जरिए अब भी विपक्ष पर निशाना साधा जा रहा है। इसकी ढेरों मिसालें हैं, दिल्ली में आप देख ही रहे हैं। तो ये तमाम चुनौतियां इस वक्त विपक्ष के सामने हैं। बड़ा सवाल ये, इन चुनौतियों के रहते हुए क्या महाराष्ट्र में विपक्ष लड़ाई लड़ पाएगा? क्या उद्धव ठाकरे के पक्ष में इतनी सहानुभूति है कि वो महाराष्ट्र की बाजी पलट देगा? क्योंकि गोदी मीडिया जो गतिरोध चल रहे हैं उसकी चर्चा बिल्कुल नहीं कर रहा है, और ये अपने आप में कितना शॉकिंग है। मैंने आपको मिसाल बताई अडानी के न्यूज चैनल की।
तो ये तमाम मुद्दे हैं जिसे नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। मगर यकीनन दोस्तों, महाराष्ट्र में मुकाबला बहुत दिलचस्प है। तमाम सर्वेज जो ये बता रहे हैं कि भाजपा को 400 के करीब सीटें मिलेंगी, ये सर्वेज भी उद्धव ठाकरे, कांग्रेस और शरद पवार की एनसीपी को महाराष्ट्र में लड़ाई में बता रही है। यह कह रही है कि दोनों को बराबर बराबर 24-24 सीटें मिल जाएंगी। ऐसे सर्वेज भी, ऐसे वाहियात सर्वेज भी ये दावा कर रहे हैं। अब देखना यह है दोस्तों कि जमीन पर क्या तस्वीर सामने उभर कर आती है, मगर महाराष्ट्र का मुकाबला बहुत दिलचस्प है दोस्तों। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।